<laughs> अरे यार मोटू लाल, मैं परेशान हो गया हूँ, बार बार मेरे जूते घिस जाते हैं, देखो इस तरीके से पूरे खराब हो जाते हैं। क्या करूँ मैं, जरा मेरी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताओ।
दोस्त, तुम्हारी प्रॉब्लम का तो एक ही सॉल्यूशन है, तुम खेलना छोड़ दो।
<laughs> अरे ये कैसा सॉल्यूशन है, मैं खेलना ही छोड़ दूँ? आखिरकार मेरे खेलने से और मेरे जूतों से क्या मतलब है? मेरे जूते खराब हो रहे हैं खेलने की वजह से। क्या बात कर रहे हो मोटू लाल?
मैं बिल्कुल सही कह रहा हूँ चीकू, फ्रिक्शनल फोर्स की वजह से तुम्हारे जूते खराब हो जाते हैं बार बार बहुत जल्द, क्योंकि तुम बहुत ज़्यादा खेलते हो, इस वजह से तुम्हारे शूज़ को भी बहुत ज़्यादा फ्रिक्शनल फोर्स को फेस करना पड़ता है। अगर तुम्हें ज़्यादा कुछ समझ में नहीं आ रहा तो class 8 friction chapter Mannu भैया से पढ़ लो, तब तुम्हें समझ में आएगा अच्छे से। बिल्कुल सही कहा मोटू लाल तुमने। class 8 friction चैप्टर हम पढ़ते हैं और हमें पता चलेगा कि ये जो फ्रिक्शन है इसकी वजह से हमें कितना नुकसान होता है। आखिरकार फ्रिक्शनल फोर्स है क्या? देखो, जैसे मैंने इस, इस स्टेपलर को लिया और एक टेबल के ऊपर मैंने स्टेपलर को मूव करने लगा इस डायरेक्शन के अंदर। देखो इस डायरेक्शन के अंदर मैं मूव कर रहा हूँ इसे, तो इसके अपोजिट जो फोर्स एक्ट करेगी, फ्रिक्शन फोर्स अपने आप इसके अपोजिट एक्ट करेगी, तो इसे ही हम लोग बोलते हैं फ्रिक्शनल फोर्स। तो अगर मैं स्टेपलर को यहाँ से यहाँ पर मूव कर रहा हूँ तो यहाँ पर बीच में फालतू के पंगे लेने आ जाती है फ्रिक्शनल फोर्स, और फ्रिक्शनल फोर्स हमेशा अपोजिट एक्ट करती है। The frictional force or the force of friction acts opposite in the opposite direction of the motion of the object. आपका ऑब्जेक्ट जिस भी डायरेक्शन में मूव कर रहा होगा या फिर आप जिस भी डायरेक्शन में मूव कर रहे होगे, आपके अपोजिट जो फोर्स अप्लाई हो रही होगी वो होगी फ्रिक्शनल फोर्स। लेकिन फ्रिक्शनल फोर्स तभी अप्लाई हो सकती है, एक शर्त है फ्रिक्शनल फोर्स के अप्लाई होने पे कि ये अप्लाई तभी होती है जब दो ऑब्जेक्ट एक दूसरे के कांटेक्ट में आते हैं। जैसे कि यहाँ पर ये बॉक्स था, ये ज़मीन के कांटेक्ट में आया तभी इसके ऊपर फ्रिक्शनल फोर्स अप्लाई होगी। देखो यहाँ पर क्या हो रहा है, ये जो लड़का है पुश कर रहा है इस बॉक्स को राइट डायरेक्शन में और ऑब्जेक्ट भी साथ में मूव कर रहा है, तो जो फ्रिक्शनल फोर्स है इसके अपोजिट अप्लाई होगी, मतलब कि इनको लेफ्ट डायरेक्शन के अंदर ले जाने की कोशिश करेगी फ्रिक्शनल फोर्स, इस बॉय को भी और इस बॉक्स को भी। तो फ्रिक्शनल फोर्स हमेशा अपोजिट डायरेक्शन में एक्ट करती है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। ये कोई ऐड नहीं है, आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देनी है। एजुकेशन को इजी और अफोर्डेबल बनाने के लिए हमने एक इंपॉर्टेंट स्टेप लिया है। आपके लिए हमने रेडी करा है स्पेशल कंटेंट जो आपके एग्जाम में बहुत हेल्प करेगा। इसमें आपको मिलेंगे चैप्टर वाइज टेस्ट पेपर, हर चैप्टर के नोट्स, साथ में कंबाइंड टेस्ट पेपर्स और प्रायोरिटी डाउट क्लियरिंग। इसके साथ साथ और भी बहुत सारे बेनिफिट्स आपको मिलने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ 299 के मेंबरशिप प्राइस में। सब्सक्राइब के साथ में ज्वाइन के बटन पे क्लिक करके आपको ये मेंबरशिप परचेज करनी है। ये प्राइस लिमिटेड टाइम के लिए है। अरे वाह भैया, इतने कम प्राइस में इतनी सारी चीजें, मैं तो अभी मेंबर बन जाता हूँ।
नेक्स्ट, क्या-क्या ऐसे फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से फ्रिक्शनल फोर्स अफेक्ट होती है? सबसे पहला है इर्रेगुलरिटीज ऑफ अ सरफेस। अगर हम किसी भी ऑब्जेक्ट को मूव कर रहे हैं जहां पर इर्रेगुलर सरफेस है, रफ सरफेस है, तो वहां पर हमें देखने को मिलेगा कि जो फ्रिक्शनल फोर्स है वो काफ़ी ज़्यादा हाई होगी। जैसे कि देखो, जैसे कि आपने इस बुक को लिया, एक प्लेन टेबल के ऊपर इस बुक को आप मूव कर रहे हो तो बड़ी आसानी से ये बुक क्या करेगी, मूव करेगी, एक जगह से दूसरी जगह बड़ी आसानी से चली जाएगी। लेकिन जब आप इस बुक को यहाँ पर ज़ोर से मूव करते हो तो ये कोने पे आकर रुक जाती है टेबल के। ऐसा क्यों हो रहा है? टेबल के कोने पे आकर ही क्यों रुक रही है? एक तो फ्रिक्शनल फोर्स की वजह से ये रुकी है बुक, लेकिन टेबल के कोने पे आकर क्यों रुक गई है? बिकॉज टेबल के कोने पर क्या होता है, थोड़ा सा अनइवन सरफेस होता है, ऊबड़ खाबड़ सरफेस होता है। ये देखो सरफेस ऑफ टेबल, ऊबड़ खाबड़ सरफेस है बहुत ज़्यादा। तो ये ऊबड़ खाबड़ सरफेस होने की वजह से यहाँ पर फ्रिक्शनल फोर्स बहुत ज़्यादा होती है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अच्छा, जितना ज़्यादा स्मूथ होगा कोई सरफेस उतना ही कम फ्रिक्शन अप्लाई होगा। जैसे आपने कैरम बोर्ड खेला होगा, जब कैरम बोर्ड हम लोग खेलते हैं तो उसके अंदर पाउडर डाल देते हैं। पाउडर डालने का क्या कारण है, जिससे कि कैरम बोर्ड के कैरम बोर्ड जो है वो क्या हो जाए, वहाँ पर जब भी हम लोग हिट करें, स्ट्राइक करें तो वो स्मूथ हो जाए बिल्कुल। तो यहाँ पर हमने कैरम बोर्ड के ऊपर पाउडर डाला है टू क्या करने के लिए, टू डिक्रीज फ्रिक्शन, फ्रिक्शन को कम करने के लिए। और अगर फ्रिक्शन बढ़ाना होता है तो क्या कर देंगे, सिंपली इस पाउडर को हटा देंगे, पोंछ देंगे, तो फ्रिक्शन ऑब्वियसली कैरम बोर्ड के ऊपर इंक्रीज हो जाएगा। If the surface of either the object or surface are smooth, the force of friction would be less. तो यहाँ पर फोर्स ऑफ फ्रिक्शन क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी अगर सरफेस स्मूथ है तो। तो स्मूथ कैसे करते हैं हम लोग सरफेस को, by applying powder. Powder apply कर देते हैं तो जो कैरम बोर्ड पे, कैरम बोर्ड पे ये जो इरेगुलरिटीज होती है इसके अंदर पाउडर फिल हो जाता है और फ्रिक्शन कम अप्लाई होता है। तो ध्यान देना आप, कैरम बोर्ड के ऊपर अगर हम क्या करते हैं, पाउडर अप्लाई करते हैं तो उससे फ्रिक्शन कम हो जाता है। If two surfaces are pressed hard, अगर दो सरफेसेस जोर से दबाए जाते हैं तो उसकी वजह से क्या होता है, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन इंक्रीज होता है। जैसे हम लोग जोर से हाथ को दबाकर ऐसे रब करते हैं सर्दियों के टाइम पे, जिससे हाथ क्या हो जाए, गर्म हो जाए और हमें गर्म गर्म थोड़े हाथ फील हो, तो इससे भी हमारी क्या होती है, फ्रिक्शनल फोर्स इंक्रीज हो जाती है। याद रखना है आपको। तो यहाँ पर आप देखो, एक मैं आपको एक क्वेश्चन दे रहा हूँ और ये राज की बात भी है, देखते हैं कितने बच्चे बता पाते हैं। तो ये दो दोस्त थे, एक का नाम है चंगू, दूसरे का नाम है मंगू। अब जो चंगू था ये भी चल रहा था, मंगू भी चल रहा था। मंगू का पैर गलती से इस बनाना पील के ऊपर पड़ा और ये गिर पड़ा, लेकिन चंगू का पैर बनाना पील के ऊपर नहीं पड़ा तो वो नहीं गिरा। लेकिन यहाँ पर ये क्यों नहीं गिरा और ये क्यों गिर गया? देखो सिंपल सा रीज़न है, क्योंकि जो बनाना की पील होती है, जो बनाना होता है, केला होता है, आप बनाना को टच करके देखना, उसका सरफेस बिल्कुल कैसा होता है, बिल्कुल स्मूथ होता है। तो वो क्या कर देता है, फ्रिक्शन को बहुत ज़्यादा डिक्रीज कर देता है। तो जैसे ही इस बच्चे ने बनाना की पील के ऊपर अपना पैर रखा तो सरफेस क्या था उसका, बिल्कुल स्मूथ था, तो इसका पैर स्लिप हुआ और ये गिर पड़ा। फ्रिक्शन ही बहुत कम था, डिक्रीज हो गया था फ्रिक्शन, इस वजह से ये गिर पड़ा। इसने बनाना की पील के ऊपर पैर नहीं रखा, ज़मीन के ऊपर पैर रख रहा था, इसलिए ये गिरा नहीं। अच्छा, फ्रिक्शन भी कुछ टाइप का होता है, अभी हम पढ़ेंगे अलग अलग टाइप के फ्रिक्शन के बारे में। एक होता है स्टैटिक फ्रिक्शन, फ्रिक्शनल फोर्स जो कि the frictional force that comes into play until an object starts moving is called as static friction. देखो जैसे यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, जब इस ऑब्जेक्ट को आप मूव करोगे तभी इसके अपोजिट एक फोर्स एक्ट करना स्टार्ट करे, फ्रिक्शनल फोर्स, तो उस वाली फोर्स को हम लोग बोलते हैं static friction. An object has to overcome the static friction, frictional force in order to start its movement. अब इस ऑब्जेक्ट को मूव करने के लिए सबसे पहले इस स्टैटिक फ्रिक्शन से फाइट करना पड़ेगा। तो स्टैटिक फ्रिक्शन कब होता है, जैसे एक ऑब्जेक्ट, ये बॉटल यहाँ पर रखी हुई है मज़े से, तो इसके ऊपर क्या है, स्टैटिक फ्रिक्शन फोर्स अप्लाई होगी। जैसे ही मैं इसको मूव करूंगा, देखो इसको मैं मूव कर रहा हूं इस डायरेक्शन में, तो फ्रिक्शनल फोर्स कौन सी डायरेक्शन से अप्लाई हो रही होगी, इस वाली डायरेक्शन में अप्लाई हो रही है, ठीक है। और ये कौन सा फ्रिक्शन होगा, this will be static friction. I hope ये क्लियर होगा। सेकेंड हमारा है स्लाइडिंग फ्रिक्शन। जैसे हमने कोई चीज़ ऊपर से नीचे की तरफ स्लाइड करी, नीचे की तरफ भेजी, तो उसे ही हम लोग बोलते हैं sliding friction. Whenever sliding frictions come into play whenever an object moves along the surface of another object. कोई भी ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट की तरफ, दूसरे ऑब्जेक्ट के सरफेस पे मूव करे या स्लाइड करे, तो उसे हम लोग बोलते हैं स्लाइडिंग फ्रिक्शन। स्लाइडिंग फ्रिक्शन क्या होता है, is the force that opposes the movement और स्लाइड ऑफ एन ऑब्जेक्ट। कोई भी ऑब्जेक्ट अगर स्लाइड कर रहा है, जैसे आप झूले से झूलते हो तो झूला आपने देखा वो वाला स्विंग जिसमें ऊपर से नीचे की तरफ आते हैं। अच्छा, उस स्विंग का नाम क्या होता है मैं भूल गया हूँ, कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट करके ज़रूर बताना, तो मैं देखूंगा यार उस स्विंग का नाम क्या होता है। तो वो आपने स्विंग देखा, झूला देखा जिसमें ऊपर से बैठते हैं और हम लोग नीचे की तरफ आते हैं, तो वो जो स्विंग होता है, वो जो झूला होता है ना, उसमें कौन सी फ्रिक्शन लग रही होती है, स्लाइडिंग फ्रिक्शन। आप ऊपर से नीचे की तरफ आ रहे हो और एक जो फ्रिक्शन है, ये फ्रिक्शन वाला है, वो वाला स्विंग जिसमें ऊपर से नीचे की तरफ आते हैं। अच्छा, आपके अपोजिट एक फ्रिक्शनल फोर्स एक्ट कर रही है, उस फ्रिक्शनल फोर्स को हम लोग बोलते हैं स्लाइडिंग फ्रिक्शन। जब भी आप स्लाइड करते हो तो कमेंट करना उस झूले को क्या बोलते हैं। फिर आता है रोलिंग फ्रिक्शन। देखो जब भी हम किसी चीज़ को रोल करते हैं, जैसे कोई गोल चीज़ है उसको रोल कर रहे हैं, तो जब भी कोई चीज़ रोल हो रही है, मूव कर रही है रोल होके, तो उसके अपोजिट जो फ्रिक्शनल फोर्स लगेगी उसे बोल देंगे हम लोग रोलिंग फ्रिक्शन। जैसे कि एक बॉल है, बॉल को आप ग्राउंड पे मूव कर रहे हो, तो जब वो बॉल मूव कर रही है ग्राउंड पे तो उसके अपोजिट जो फोर्स अप्लाई हो रही है वो कौन सी फ्रिक्शनल फोर्स होगी? Rolling friction. हमें पता है कि हर चीज़ पे फ्रिक्शनल फोर्स तो अप्लाई होती है, तो ग्राउंड के ऊपर जब हम बॉल को रोल कर रहे हैं तो उसके ऊपर फ्रिक्शनल फोर्स तो लग रही होगी, लेकिन कौन सी लगेगी? रोलिंग फ्रिक्शन वाली, क्योंकि बॉल क्या हो रही है? रोल हो रही है। ऐसे कोई भी चीज़ जो रोल होगी उसके ऊपर कौन सी फ्रिक्शनल फोर्स लगेगी? रोलिंग। कोई भी चीज़ जो स्लाइड होगी उसके ऊपर कौन सी फ्रिक्शनल फोर्स लगेगी? स्लाइडिंग। कोई भी चीज़ अगर खड़ी हुई है, जैसे ये बॉटल थी यहाँ पर ऐसे रखी हुई है, तो इसे मूव करेंगे जब हम तो कौन सी फोर-, कौन सी फ्रिक्शनल फोर्स अप्लाई होगी? Static frictional force. फिर आती है फ्लूइड फ्रिक्शन। तो देखो फ्लूइड फ्रिक्शन क्या होता है अभी हम लोग देख लेते हैं। कोई भी ऑब्जेक्ट जब फ्लूइड के अंदर मूव करता है तो उसके ऊपर एक फ्रिक्शनल फोर्स एक्ट करती है और इस फ्रिक्शनल फोर्स को हम लोग बोलते हैं फ्लूइड फ्रिक्शन। जैसे यहाँ पर एक शिप है, अब ये क्या है? एक ऑब्जेक्ट है, ये मूव कर रही है वाटर के अंदर, तो इस डायरेक्शन के अंदर मूव कर रही है, राइट वाली डायरेक्शन के अंदर, तो इसके अपोजिट कौन सी फोर्स एक्ट करेगी? फ्रिक्शनल फोर्स। लेकिन कौन सी फ्रिक्शन वाली फोर्स? फ्लूइड फ्रिक्शन वाली फोर्स इसके ऊपर एक्ट करेगी। जैसे अभी हमने ऊपर देखा था rolling friction, static friction, sliding friction, इसी तरीके से फ्लूइड फ्रिक्शन भी होता है। कुछ इसी तरीके से हमारे जो प्लेन है, जब प्लेन मूव कर रहा होता है तो प्लेन जब एयर के अंदर मूव करता है तो उसके अपोजिट भी एक फोर्स एक्ट करती है। कौन सी फोर्स होगी? वो फ्रिक्शनल फोर्स होगी, लेकिन कौन सी वाली? एयर फ्रिक्शन बोलेंगे हम लोग उसे, फ्लूइड फ्रिक्शन भी हम लोग बोलते हैं। एयर फ्रिक्शन भी बोल सकते हो आप लोग बिल्कुल स्पेसिफाई करके, या फिर अगर आप फ्लूइड फ्रिक्शन भी बोलोगे तो वो भी सही होगा। लेकिन सर फ्लूइड तो सिर्फ वाटर के लिए होता है, नहीं, फ्लूइड कंसिडर करते हैं हम लोग किसको? एयर को भी और वाटर को भी साइंस में। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है, जब मैं फ्लूइड की बात कर रहा हूँ तो not only air, water is also considered, not only water, air is also considered. तो याद रखना एयर वाटर दोनों फ्लूइड में आते हैं। एडवांटेजेस ऑफ फ्रिक्शनल फोर्स, देखो फ्रिक्शनल फोर्स है इसी वजह से हम वॉक कर पाते हैं। यहाँ पर आपने देखा था कि ये जो बच्चा है मज़े से मूव कर रहा था, बनाना पील के ऊपर इसने पैर रखा तो उसकी बनाना पील की वजह से जो फ्रिक्शनल फोर्स थी बहुत ज़्यादा डिक्रीज हो गई थी, तो ये गिर पड़ा। तो हमारी जो अर्थ पे नॉर्मली हम लोग देखते हैं अर्थ के सरफेस पे फ्रिक्शनल फोर्स ज़्यादा होती है, इस वजह से हम आसानी से मूव कर पाते हैं। कोई भी ऑब्जेक्ट मूव नहीं कर पाता या फिर कोई भी ऑब्जेक्ट स्टॉप नहीं हो पाता अगर फ्रिक्शनल फोर्स नहीं होती तो। It would not be possible to drive any automobile on the road without the frictional force. Frictional force के बिना हम लोग कोई भी गाड़ी रोड पर नहीं चला पाते, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। डिसएडवांटेजेस क्या है फ्रिक्शनल फोर्स के?
देखो, फ्रिक्शनल फोर्स की वजह से चीज़ें वेयर एंड टीयर होती हैं, मतलब कि चीज़ें टूटती हैं और फूटती हैं। जैसे यहाँ पर ये शूज़ थे, आपके भी शूज़ होंगे, बहुत सारे शूज़ आपने देखे होंगे जिनके नीचे कुछ ऐसा फ्लैट सा सरफेस हो जाता है, फट जाते हैं नीचे से। ये सब क्यों होता है? This is due to frictional force. अच्छा, कार के टायर्स देखोगे, जब आप न्यू न्यू लोगे तो कुछ इस तरीके के दिखेंगे, कुछ समय बाद वो कुछ इस तरीके के हो जाते हैं, बिल्कुल फ्लैट हो जाते हैं। This is also due to frictional force. अच्छा, कभी-कभी आपकी जो मशीनरी होती है, फैक्ट्रीज के अंदर जो मशीन्स लगी होती हैं, इनमें इतनी ज़्यादा हीट प्रोड्यूस होती है फ्रिक्शन की वजह से कि ये क्रैक होने लग जाते हैं। ये देखो, कंपोनेंट्स जो हैं वो मशीन्स के क्रैक होने लग जाते हैं। ये एक पीस देखो कैसे क्रैक हो गया एक्सेसिव हीट की वजह से। हीट एनर्जी क्यों प्रोड्यूस होती है? फ्रिक्शन की वजह से। It is also the result of production of heat. In case of machines, the production of heat leads to wastage of energy. Energy भी वेस्ट होती है, मशीन्स भी टूटती हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि फ्रिक्शनल फोर्स के डिसएडवांटेजेस क्या हैं, एडवांटेजेस क्या हैं। लेकिन हम लोग रिड्यूस कैसे कर सकते हैं फ्रिक्शन को? कभी-कभी जो ये मशीन्स होती हैं ये स्मूथली वर्क नहीं कर रही होती, तो ये हीट होने लग जाती हैं, हीट होकर फिर ये टूटने लग जाती हैं, एक्सेसिव एनर्जी यूज़ करने लग जाती हैं। तो हम फ्रिक्शन कैसे इंक्रीज़ करें? इनके अंदर हम लोग कुछ इस, इस तरीके का ऑयल अगर ऐड कर देंगे तो इनके अंदर का फ्रिक्शन कम हो जाएगा। अच्छा, आपने कभी अपनी साइकिल को ग्रीस करा है? तो ग्रीस की हेल्प से भी हम लोग अपनी साइकिल के अंदर फ्रिक्शन रिड्यूस करते हैं। नहीं तो आपकी साइकिल जो है थोड़ा अटक अटक के चलती है, थोड़ा हार्डली चलती है, तो आप साइकिल के अंदर भी ग्रीस डाल देते हो। अच्छा, डोर के साथ भी होता है, आपके घर का जो गेट होगा ना वो चर चर आवाज़ करेगा, तो पापा से पूछना, पापा क्या आप क्या डालते हो, ऑयल डालते हो या ग्रीस डालते हो डोर के साइड से? तो पापा बता देंगे क्या चीज़ वो डालते हैं। अच्छा, बोर्ड पे देखा होगा आपने, कैरम बोर्ड का जब हम लोग बोर्ड होता है, इस पे वाइट कलर का जो पाउडर हम लोग डाल देते हैं जस्ट टू रिड्यूस फ्रिक्शन, जिसे थोड़ा स्मूथली हम लोग खेल सकें। तो डिक्रीज़ करने के लिए फ्रिक्शन को हम लोग अप्लाई कर सकते हैं ऑयल को, ग्रीस को, पाउडर को, जिससे कि जो स्मूथ मूवमेंट मिल जाती है हमें और इरेगुलरिटीज़ जो होती हैं वो सरफेस की ब्लॉक हो जाती हैं। डिक्रीजिंग फ्रिक्शन कैसे कर सकते हैं हम लोग? बाय ऑयल, ग्रीस, पाउडर हमें अलाउ करता है movement as they block the irregularities of the surface. इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। The substance that can reduce the amount of friction between different objects are called lubricants. Lubricants वो वाली चीज़ें होती हैं जो फ्रिक्शन को डिक्रीज कर देती हैं जो दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में। जैसे कि यहाँ पर ये ऑयल डालने से क्या हो रहा था, इस मशीन के बीच का फ्रिक्शन कम हो रहा था, तो यहाँ पर इसको क्या बोलेंगे हम, ल्यूब्रिकेंट। यहाँ पर हमने साइकिल के अंदर ये ऐड करी थी ग्रीस, तो यहाँ पर साइकिल के अंदर जो ग्रीस है that is also acting as a lubricant. तो फ्रिक्शन को जो भी चीज़ रिड्यूस करती है उसे ल्यूब्रिकेंट बोलते हैं। इंक्रीजिंग फ्रिक्शन, फ्रिक्शन को इंक्रीज क्यों करते हैं? अच्छा, इंक्रीज नहीं करेंगे तो क्या होगा? सोचो अगर बिल्कुल फ्लैट आपके नीचे से चप्पल होने लगी तो आप बार बार स्लिप हो गए और गिरोगे।
या फिर आपके जो टायर्स हैं बिल्कुल फ्लैट होने लगे तो क्या होगा? देखो, अगर आपके टायर्स बिल्कुल ऐसे फ्लैट होने लगे तो आपको गाड़ी को रोकने में बहुत प्रॉब्लम आने वाली है, मतलब रुकेगी ही नहीं, क्योंकि फ्रिक्शनल फोर्स एक्ट ही नहीं कर पाएगी अच्छे से प्रॉपरली। तो यहाँ पर इतना ज़्यादा स्मूथ सरफेस होने की वजह से आपकी कार को रोकने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी। इसी वजह से आपने देखा होगा कि जो आपकी कार के टायर्स होते हैं उस पर कुछ इस तरीके के निशान होते हैं, बहुत बार आपने देखा होगा। तो हम लोग फ्रिक्शनल फोर्स को इंक्रीज़ कैसे कर सकते हैं? इंक्रीज़ करने के लिए हमें ज़रूरत इसलिए पड़ती है जिससे कि हम स्लिप ना हो। तो इस टाइप के कुछ पैटर्न्स हम लोग ऐड कर सकते हैं जिससे फ्रिक्शनल फोर्स रिड्यूस हो जाए। कार, ट्रक्स, इनके ऊपर भी आपने देखा होगा कुछ इस तरीके से बने होते हैं बड़े-बड़े निशान टाइप, ठीक है, ग्रूव्स बने होते हैं, इन्हें बोलते हैं हम लोग ग्रूव्स, ग्रूव्स बने होते हैं जिससे फ्रिक्शनल फोर्स कम हो जाए। अच्छा, कबड्डी प्लेयर्स भी कभी-कभी अपने हाथ में पाउडर वगैरह लगाते हैं जिससे कि थोड़ी फ्रिक्शनल फोर्स क्या हो जाए, कम हो जाए। अच्छा, फ्रिक्शनल फोर्स क्यों कम हो जाए? देखो, जब कबड्डी खेलते हैं ना तो उनके हाथ में स्वेट आता रहता है, तो बार-बार जैसे ही वो अपने अपोनेंट को पकड़ने जाते हैं उनके हाथ से अपोनेंट निकल जाता है। इस वजह से वो पाउडर लगाते हैं, तो पाउडर लगाने से क्या हो जाता है, थोड़ा बहुत उनका जो हाथ है वो अच्छे से पकड़ पाते हैं अपने दुश्मन को, और फ्रिक्शन क्या हो जाता है, थोड़ा रिड्यूस हो जाता है, स्वेट से उन्हें थोड़ा रिलीफ मिल जाता है। यहीं पर हमारा ये चैप्टर खत्म होता है। What are the various types of friction, अलग अलग टाइप के कौन कौन से फ्रिक्शंस होते हैं उनका नाम फटाफट लिख दो कमेंट सेक्शन के अंदर। यही है आपका होमवर्क के लिए क्वेश्चन। अच्छा, इस चैप्टर को अब आपने अच्छे से समझ लिया है, मुझे पता है अब आप बहुत अच्छे से समझ लिया तो मार्क्स भी अच्छे लेकर आओगे, लेकिन मार्क्स लेकर कैसे आओगे अच्छे? मार्क्स अच्छे लाने की एक और टेक्निक है, वो है सैम्पल पेपर्स। देखो, चैप्टर आपने अच्छे से समझा है तो इस चैप्टर के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है वो भी आपको पता लग जाएंगे। जैसे एक क्वेश्चन तो मैंने यहाँ पर दिया है, लेकिन ऐसे ही बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको मिलेंगे सैम्पल पेपर में। वो कैसे मिलेंगे सर? सब्सक्राइब करो, उसके साथ में एक ज्वाइन का बटन है उस पर क्लिक करके मेंबर ज़रूर बनो। मेंबर बनोगे तो आपको सैम्पल पेपर मिलेंगे, ये नोट्स मिलेंगे। बुक के अंदर इतना बोरिंग बोरिंग लंबा लंबा लिखा है वो सब नहीं पढ़ने की ज़रूरत, इतने छोटे से नोट्स के अंदर आपका पूरा काम हो जाएगा, सारे टॉपिक कवर हो जाएंगे लगभग। बुक की रीडिंग आप ज़रूर करना। See you in the next video, bye bye till then. Like subscribe share करना मत भूलो। MANNU से ज्ञान लेते रहो।